नमस्कार देश के सबसे विश्वसनिया, सबसे लोगपी और नमबर बन शो, शंगनाद भी आप सबी का स्वागत है, मैं हूँ आपके साथ चुत्रा द्रपाथी ओक्सिजन का राम नाम सत्य है हमें ये इसलिए कहना पड़ रहा है क्योंकि हमने, आपने, हम सबने तीन महीने पहले वो दौर देखा है, जब लोग सडकों पर गश खाकर गिर रहे थे लोग ऑक्सिजन के लिए तडप रहे थे ऑक्सिजन के अभवाव में लोग दम तोड़ रहे थे अस्पिताल कह रहे थे कि उनके यहां बगैर ऑक्सिजन के मरीज मर रहे हैं सरकारे ऑकसेजन के उसे लिए कोड का रुक कर रही थी Pan लेकिन संसद में राज्जू के हवाले से केंद्र ने दर्श कराया है कि ऑकसेजन की कमी से कहीं कोई मौत नहीं हुई तो फिर ग्या ऑकसेजन के अभाव में मर गए लोग जूटे थे मर चुके मरीजों के परिजनों का दर्द जूटा था अस्पितालों में बिलकते बेबस बदहवास लोग जूटे थे उस बुरे दौर को जरा याद कीजिए आपके मूह से बर्बस निकल जाएगा ऑक्सिजन का राम नाम सत्य है जाँ जाएगा देखिता प्रमत बागी कीजिए उलसे याओवास लोगजए ये ये तो जाएगा असे पीसा जाएगा ये ये येवास वगजए की एवास साहीजन का जाएगा है ये चीख पुकार जूटी थी जूटी थी आंसों की धार जूटी थी मरते हुए आदमी के सीने में अटकी हुई आखरी सांसे जूटी थी एक एक सांस के लिए तरस्ते तड़ते आदमी की फीडा जूटी थी एस्पतालों की दलील की ऑक्सीजन नहीं है जूठी थी हाई कोट की फटकारे क्यों अक्सिजन दिलाओ जूठी थी बगैर सांस के मर गए आदमी की लाशे जूठी थी सोशल साइट पर सिलंडर के लिए रियाते लोगों की आस जूठी थी सिलंडर के लिए कतारों में लगे बेबस बेचारे और बदहवासे लोग सब जूठा था सच ये है हाँ ये सच है देश के सबसे बड़े लोगतंत की दिवारों के बीच बोला गया सच लोकतंत्र के मंदर के मिनारों और महराबों गल्यारों की देख रेक में बोला गया सच ये एक पन्ना सच का है ये लोकतंत्र के सबसे बड़ी पंचायत में बाकाइदर रिकॉर्ड कराया गया है इस सच के पन्ने पर इमांदारी के स्याही से लिखा गया है कि कोरोना की दूसरी लहर में किसी की भी मौत औक्सिजन की कमी से नहीं हुई ऐसा राज्यों ने केंद्र को बताया है तो नहीं मरा कोई दिल्ली के जैपुर गोल्डन अस्पताल में औक्सिजन की बता है कमी से हम दस बज़े आये बिल्कुल ठीक थे उसके बाद हम घर चलेगे तीन बज़े फोन आया कि आपके है इनी पेशेंट खतम होगे हाट काम नहीं करा हमने का दस बज़े ठीक थे जब आक्सिजन नहीं है तो पेशेंट क्या करेगा है हमें कहते हमने छोटे सलंडर से दिया यह आदमी जूठा है जनाब सरासर जूठा यह जूठ बोल रहा है कि इसके घर के 621 वगैर आक्सिजन के मर गए पुलिस के सामने ऑक्सीजन के लिए गिलगिलाते आदमी का परिजन मरा या नहीं अब क्या फर्क पड़ता है मरा भी होता ऑक्सीजन की कमी से तो कौन सा कोई कुछ कहता लखनव में ऑक्सीजन की किलत के लाचारगी के बीच का ये मातम जूटा है जूटे हैं ये लोग जो कहते हैं कि अक्सीजन नहीं दे सकते तो तड़पा तड़पा के मत मारो हमें बेहर दे दो अब लोग को चाहर पिलवा दीजिया साम हम लोग महुत करीब आत्मी है साम हम लोग को यापर मर्वा दिये पूरे परसादर से साम अब इससे कही नहीं कुछ नहीं है कि यह सब साजिशन जूट बोल रहे हैं क्योंकि सच तो अब वोला गया है कि कोई नहीं मरा ऑक्सीजन की कमी से ऐसा राज्यों ने केंद्र को बताया है और केंद्र ने संसद में दर्ज कराया है मुझे लगता है कि यह मोदी सरकार ने देश के लाखों लोगों की मौत का मजा कुड़ाया है यह मोदी सरकार ने लोगों के दर्द पर अठास लगाया है आज तक देरो हर मुद्दे पर एक दूसरे के विरोध में खड़े हो जाने वाले हमारे देश के नेता इस मुद्दे पर एक हो गए हैं घजब की एकता है कि बीजेपी वाले भी मानते हैं कि उनके सूबे में ऑक्सीजन की कमी से कोई नहीं मरा कॉंग्रेस वाले भी मानते हैं कि उनके सूबे में ऑक्सीजन के किलत से कोई नहीं मरा और केंद्रुस सरकार धर्मराज युधस्चर हो गई है उसे मान लिया है कि राज्यों ने जो कहा वो सच कहा है इसलिए केंद्रुस सरकार ने भी किसी तरह का कोई सवाल नहीं किया तो आने वाली पीड़ें जब पढ़ेंगी कि 2021 में कोरोना की दूसरी लहर आई थी और लोग ऑक्सीजन के लिए तड़प रहे थे तो वो सदन में दर्जबयान भी पढ़ेंगी कि उस लहर में ऑक्सीजन की कमी से कोई नहीं मरा मुझे बहुत दुखत रूप से ये देखने का मोका मिला कि ऑक्सीजन न होने के कारण हस्पिटल के कमपॉनवाल के बाहर लोगों के बृत्तियू देखने के लिए मिली तब नितिन गटकरी को नहीं मालूम था कि महस तीन महीने बाद ऐसा समय आएगा जब लोग सभब उनकी बातों को जूठा ठहरा दिया जाएगा संसब में जो सरकार ने कहा है उसका आर्थ यही है कि नितिन गटकरी का सच दरसल जूठ है तो सतरंगी लोगतंद की जय जहां अपने मन माफिक मुद्दे पर पक्ष विपक्ष एक हो जाते हैं एक हो जाती है उनकी राजनीती एक हो जाती है उनकी सोच एक हो जाता है उनके बोलने का तरीका ओक्सीजन की कमी पर होने वाली मौत पर राजनीती संगठित हो गई है तो लखनाउं की तरस्ती तड़ती और धन तोर्ती निगाहों को जुटलाईए आगरा में अपने मरते हुए कोरोना संक्रमित पती को सास देने की कोशिश करती रेणुदेवी की इस तस्वीर को भी जुटलाईए वारानसी में बगैर ऑक्सीजन के ओटो पर पड़े इस मरे हुए आदमी की तस्वीर को भी जुटलाईए और आगे बढ़ जाएए क्योंकि सच वो है जो संसत में केंद्र सरकार ने कहा है पटना के PMCH में ऑक्सीजन के लिए तरस्ते तलपते दम तोड़ते अगर अब तक आपको याद है तो आप भूल जाएए क्योंकि बिहार में तो ऑक्सीजन की कमी हुई ही नहीं थी और कमी नहीं हुई थी तो मौत का सवाल ही कहाँटता है क्यों मंतरी जी है ना इसको ले करके जो कहा है कि जो मॉतों को नहीं है को सुचना है। मध्यपरदेश में उकसीजन के किलत के बीच एक भी उकसीजन प्रांट नहीं था। अस्पताल चिला रहे थे कि हमारे मरीजों की जान खत्रे में है। लोग मर रहे हैं उकसीजन दिला दीजिए। लेकिन मदाल है कि मंत्री जी माल ले, कैसे माल ले, जूट को कौन मान सकता है, सच तो वो है जो मध्यप्रदेश के स्वास्त मंत्री कह रहे हैं ये कहा जा सकता है कि बिहार में ऑक्सीजन की कमी से कोई मरीज की मौत नहीं जो भी अस्पताल के अंदर हमारे मरीज आए, सभी अस्पतालों में, सरकारी और प्राइवेट अस्पतालों में मरीजों को हमने ऑक्सीजन दिया बीजेपी शासित राज्यों के मुख्यमंत्री वो सच के जिंडा बरदार बन गये हैं जो केंदर सरकार ने लोग सभा में कहा है और इस सच को जूट बता रहे हैं कॉंग्रेस के नीतिनियंता तो राहुल गांधी ट्वीट करते हैं कि सिर्फ ऑक्सीजन की ही कमी नहीं थी सम्वेदन शीलता वसत्त की भारी कमी तब भी थी आज भी है जूट की अदालत में सच प्रियंका गांधी भी कह रही है कि केंदर सरकार ने जूट बोला है मौते इसलिए हुई क्योंकि महामारी वाले साल में सरकार ने ऑक्सीजन निरियात 700 फीसिदी तक बढ़ा दिया क्योंकि सरकार ने ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट करने वाले टेंकरों की विवस्ता नहीं की ट्विटर पर केंदर से सवाल करने वाले भाई बहनों ने कॉंग्रेस शासित मुख्यमंत्रियों से नहीं पूछा कि आपके सुबे में बगैर ऑक्सीजन से जिनकी मौत हुई उनका आकड़ा आपने केंदर सरकार को क्यों नहीं दिया चाथीज़ड के स्वास्थ मंत्री कहते हैं कि उनके आपके सवाल है यह सही है कि ऑक्सीजन से रिपोर्टेड कमी के चलते रिपोर्टेड डेस नहीं है हम सर्प्लस स्टेट रहे और प्रबंदन में कहीं न कहीं लास मिनिट में कोई कहीं बैक अप कैसा था क्या नहीं था दो- सही है कि राजस्थान के स्वास्वंद्री कहते हैं कि बगार फिजन के आप मरा ही नहीं इतीछ हमात कमात folding देखा खुड दिल्ली सर्कार हर तीसरे जिन कोट में खड़ी मिली थी कि लोग मर रहे हैं अक्सिजन नहीं है लेकिन दिल्ली में भी केंदर को आंकड़ा नहीं भेजा और आंकड़ा ना भेजने के पीछे परदेदारी देख लीजिए अब थोड़ दिन अबाद ये भी कहे देंगे कि कुरोना तो आहा ही नहीं पें अगर आओक्सिजन की कमी नई थी ऑक्सिजन से डेख ने हुई तो बार-बार हर रोज दिल्ली के अंदर हाई कूट में एक के बाद एक होस्पिटल जा रहे थे रोज क्या रहे थे थे कि लोग यही चरित्र है सियासत का आम आदमी जिन्दा है तो वोट है आम आदमी मरकर भी फाइदा पहुचा रहा है तो आखड़ा है आम आदमी मर कर भी फाइदे कर नहीं है तो आंकड़ा भी नहीं है ओक्सीजन की कमी से मरे हुए लोगों के परिवारों का दुख आज फिर से ताजा है क्योंकि संसद में सच बोला गया है कि ओक्सीजन की कमी से कोई नहीं मरा उन तमाम परिवारों को इश्वर ये असहनी प्रिला सहने की शक्ति एक बार और थे आज तक दोरो